नमस्कार, मैं हूं शशि। आइए झारखंड के टॉप 25 प्रमुख खबर जानते हैं। सीएम hemant Soren ने राज्यपाल से मिलकर कार्यक्रम में शामिल होने का दिया न्योता। 29 दिसंबर 2021 को हेमंत सरकार दो साल पूरी कर रही है। इसी के तहत आयोजित कार्यक्रम में शामिल होने के लिए राज्यपाल रमेश बैस से सीएम hemant Soren ने मुलाकात कर आमंत्रित किया। बता दें, कार्यक्रम का आयोजन रांची के मोराबादी मैदान में होगा। इस अवसर पर राज्य सरकार द्वारा कई नई योजनाओं की शुरुआत करेगी। वहीं कई भवनों का उद्घाटन सहित कई युवाओं को नियुक्ति पत्र भी दिए जाएंगे। बता दें कि राज्य की हेमंत सरकार ने वर्ष 2021 को नियुक्ति वर्ष घोषित कर रखा है। इसी के तहत कई विभाग जैसे ग्रामीण विकास विभाग, कल्याण विभाग, स्वास्थ्य विभाग सहित अन्य कई विभागों के लिए नियुक्ति पत्र का वितरण किया जाएगा। साथ ही सीएम श्री सोरेन लाभुकों के बीच परिसंपत्तियों का भी वितरण करेंगे। झारखंड की राजधानी रांची समेत अन्य जिलों में अगले दो से तीन दिनों के लिए ठंड से थोड़ी राहत मिल सकती है। दरअसल झारखंड के कई इलाकों में इन दिनों बारिश के आसार नजर आ रहे हैं। ऐसे में बादलों की वजह से ठंड से थोड़ी राहत मिलने की संभावना है। हालांकि अगले दो दिनों में होने वाली बारिश के बाद एक बार फिर से ठंड बढ़ेगी। बता दें, मौसम विभाग के अनुसार 28-29 को झारखंड के कई जिलों में बारिश की संभावना जताई गई है। ऐसे में बारिश के बाद फिर से 30 दिसंबर के बाद से ठंड बढ़ेगी और तापमान में गिरावट होगी। झारखंड में भी 15 से 18 साल के किशोरों के टीकाकरण की तैयारी करना पड़ेगा रजिस्ट्रेशन। प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी की घोषणा के बाद झारखंड में भी 15 से 18 वर्ष के किशोरों को कोरोना संक्रमण से बचाव के लिए टीका लगाने की तैयारी शुरू हो गई है। बता दें, झारखंड का स्वास्थ्य विभाग इस काम में तेजी से जुट गया है। शीघ्र ही इसके लिए प्रचार प्रसार भी शुरू कर दिया जाएगा। स्वास्थ्य विभाग के सूत्रों की माने तो टीका लेने वाले किशोरों को बाकायदा पंजीयन कराना होगा। जिस तरह से अभी अन्य लोग टीका के लिए पंजीयन करा रहे हैं, उसी तरह 15 से 18 वर्ष के सभी किशोरों को भी पंजीयन कराना पड़ेगा। पंजीयन नहीं कराने वाले किशोरों को टीका नहीं मिल पाएगा। कोडरमा में नहीं थम रही कोरोना की रफ्तार, कोडरमा एसपी सहित तिरसठ नए संक्रमित मिले। कोडरमा जिले में कोरोना संक्रमण की रफ्तार पूरी तरह बेकाबू हो गई है। बता दें, सोमवार को जिले में रिकॉर्ड तिरसठ नए संक्रमितों की पहचान हुई है। संक्रमितों में वन प्रमंडल पदाधिकारी, पुलिस अधीक्षक के अलावा सदर अस्पताल के कई कर्मी, एसडीओ कार्यालय के कर्मी, मरकचों की महिला चिकित्सक सहित अन्य लोग शामिल हैं। बताया जाता है कि 24 घंटे के अंदर आरटीपीसीआर जांच में 31 ट्रू नेट मशीन से हुई जांच में 18 और रैपिड एंटीजन किट से हुई जांच में 14 लोगों के संक्रमित होने की पुष्टि हुई है। संक्रमित जिले के अलग अलग क्षेत्रों के रहने वाले हैं। शहरी क्षेत्र कोडरमा और झुमरी तिलैया से सबसे ज्यादा संक्रमित मिले।
कोरोना जांच की गति बढ़ाए सरकार, केंद्रीय टीम की चेतावनी। केंद्रीय स्वास्थ्य मंत्रालय के निर्देश पर रांची पहुंची केंद्रीय टीम ने राज्य में कोरोना जांच की गति बढ़ाने का सुझाव दिया है। साथ ही राज्य में आरटीपीसीआर पॉजिटिव पाए गए सैंपल की जीनोम सीक्वेंसिंग नहीं होने पर चिंता जाहिर करते हुए राज्य के पदाधिकारियों को इस पर ध्यान देने को कहा। टीम ने कहा है कि जीनोम सीक्वेंसिंग से ही राज्य में कोरोना के ओमिक्रोन वेरिएंट का पता चल पाएगा। बता दें, केंद्रीय टीम ने सोमवार को सबसे पहले रांची के नामकुम स्थित आरसीएच में integrated disease surveillance programme Jharkhand के पदाधिकारियों से राज्य में सर्विलांस व कंटेनमेंट प्लान की जानकारी ली। झारखंड में जल्द बनेगी बेहतर स्पोर्ट पॉलिसी, सीएम हेमंत। मुख्यमंत्री hemant Soren ने कहा कि झारखंड के खिलाड़ियों को बेहतर प्लेटफॉर्म उपलब्ध कराने के लिए राज्य सरकार कटिबद्ध है। राज्य में जल्द स्पोर्ट पॉलिसी बनाई जाएगी। सुदूर ग्रामीण क्षेत्रों के भी युवक युवतियों के हुनर को तराशने का काम राज्य सरकार कर रही है। वहीं मुख्यमंत्री आमंत्रण राज्य स्तरीय फुटबॉल प्रतियोगिता 2021 के समापन समारोह को बतौर मुख्य अतिथि संबोधित कर रहे थे। मुख्यमंत्री ने कहा कि युवाओं को खेल के क्षेत्र में अधिक से अधिक मौका मिल सके, इस निमित्त नई खेल पॉलिसी का गठन किया जाएगा। रांची के अटूट संतोष को युवा मेंटरशिप फॉर यंग ऑथर पुरस्कार। रांची के अटूट संतोष का चयन पीएम युवा मेंटरशिप फॉर यंग ऑथर के लिए हुआ है। बता दें, देश के पचहत्तर युवा लेखकों में अपनी जगह बनाने वाले अटूट संतोष संत जेवियर कॉलेज के बीए अंग्रेजी ऑनर्स के छात्र हैं। वे झारखंड राज्य के एकमात्र प्रतिभागी हैं जिन्हें यह खिताब मिला है। इसके तहत अटूट संतोष को तीन लाख रुपए की राशि और उनकी लेखकीय प्रतिभा को निखारने के लिए छह महीने का मेंटरशिप दिया जाएगा। झारखंड पुलिस के लिए बनेंगे 1500 आवास, हुडको देगा 300 करोड़ रुपए। पुलिसकर्मियों के 1500 आवासीय इकाइयों व अन्य आधारभूत संरचनाओं के निर्माण के लिए housing and urban development corporation limited से 300 करोड़ रुपए की वित्तीय सहायता मिलेगी। इसके लिए झारखंड पुलिस हाउसिंग कॉरपोरेशन के अधिकारियों के साथ विचार विमर्श हो चुका है, जिसके अनुसार कुल 1500 आवासीय योजनाओं के निर्माण के लिए लगभग बाईस पॉइंट बाईस बाईस लाख रुपए प्रति इकाई की दर से लगभग तीन सौ तैंतीस पॉइंट तीन तीन करोड़ रुपए की आवश्यकता होगी। बता दें, हुडको ने योजनाओं की लागत का लगभग नब्बे फीसदी यानी तीन सौ करोड़ रुपए बतौर ऋण वित्तीय सहायता देने पर सहमति दी है। यदि निर्माण की अवधि दो वर्ष और ऋण अदायगी के लिए तेरह वर्ष का समय रखा जाए तो वर्तमान ब्याज दर के अनुसार कुल ब्याज की राशि एक सौ अड़तालीस करोड़ आएगी।
पलामू में दो कैदी मिले कोरोना पॉजिटिव। पलामू में अलग अलग मामलों में गिरफ्तार दो आरोपित सोमवार को मेडिकल जांच में कोरोना पॉजिटिव पाए गए हैं। इनमें से एक आरोपित की गिरफ्तारी आरपीएफ की तरफ से की गई थी, वहीं दूसरे को पुलिस की टीम ने हिरासत में लिया था। बता दें, पहले आरोपी पर अवैध तरीके से रेलवे टिकट बनाने का मामला दर्ज है और दूसरे को लूटकांड में शामिल होने के आरोप में हिरासत में लिया गया था। जेल भेजने से पहले दोनों की मेडिकल जांच कराई गई, जिसमें इनके संक्रमित होने की पुष्टि हुई। दोनों की जांच मेदिनी राय मेडिकल कॉलेज अस्पताल में की गई थी। झारखंड में एक बार फिर से कोरोना के मामले बढ़ने लगे हैं। बता दें, झारखंड में 60 नए केस मिले हैं, जबकि 15 मरीज स्वस्थ भी हुए हैं। झारखंड में कुल एक्टिव केस की संख्या तीन सौ चौंसठ है। भारत में पैंसठ सौ इकतीस नए केस मिले हैं, जबकि इकहत्तर सौ इकतालीस मरीज स्वस्थ भी हुए हैं। भारत में कुल एक्टिव केस की संख्या पचहत्तर हज़ार बत्तीस है। रिम्स में सतर्कता नहीं, लापरवाही बढ़ा सकती है परेशानी। कोरोना संक्रमितों की संख्या लगातार बढ़ रही है। इसके बाद भी लोगों में कोरोना के अनुरूप व्यवहार की कमी देखी जा रही है। रिम्स में मरीजों के परिजन और ओपीडी में दिखाने आने वाले मरीज पूरी तरह बेपरवाह दिख रहे हैं। ऐसे में इनकी लापरवाही संक्रमण के प्रसार को और तेज कर देगी। बता दें कि देश भर में ओमिक्रॉन के मामले बढ़ते जा रहे हैं। इस वायरस को अधिक संक्रामक बताया जा रहा है। अगर रांची में भी ओमिक्रॉन फैला तो यह लापरवाही भारी पड़ेगी। जमशेदपुर में कोरोना पॉजिटिव रिपोर्ट आते ही युवक फरार। झारखंड के पूर्वी सिंहभूम जिले के जमशेदपुर में रविवार को एक व्यक्ति ओमिक्रॉन वेरिएंट से संक्रमित पाया गया। बता दें, स्वास्थ्य विभाग की ओर से की गई जांच में कोरोना रिपोर्ट पॉजिटिव आने पर कुछ देर युवक वहां ठहरा, लेकिन उसके बाद युवक जांच टीम को चकमा देकर वहां से भाग गया। टीम उसकी तलाश करने के लिए उसके घर तक गई, इसके बावजूद उसका कहीं कोई पता नहीं चला। बता दें, इस घटना के बाद से विभाग में हड़कंप मचा हुआ है। ओमिक्रॉन वेरिएंट को लेकर देश दुनिया में दिख रही चिंताओं के बीच कुछ लोगों की लापरवाही दूसरे लोगों के लिए खतरा पैदा करने वाली है। मनरेगा में नहीं बरते लापरवाही, शिकायतों का निपटारा कर रोजगार दे। मनरेगा के सफल क्रियान्वयन को लेकर ग्रामीण विकास विभाग के सचिव डॉक्टर मनीष रंजन ने राज्य के सभी उप विकास आयुक्तों के साथ वर्चुअल बैठक की एवं मनरेगा कार्य का समय से निष्पादन को लेकर टास्क सौंपा। इस दौरान उन्होंने स्पष्ट कहा कि मनरेगा कार्य में किसी प्रकार की लापरवाही नहीं बरते। मनरेगा का उद्देश्य रोजगार सृजन है। योजनाएं संचालित कर ग्रामीणों को रोजगार मुहैया करवाना सुनिश्चित करे। बता दें, मनीष रंजन ने एरिया ऑफिसर ऐप के माध्यम से सभी प्रखंड विकास पदाधिकारी, प्रखंड कार्यक्रम पदाधिकारी, सहायक अभियंता एवं कनीय अभियंता को 50-50 चालू योजनाओं का प्रतिमाह निरीक्षण करने एवं उसका प्रतिवेदन ऐप पर अपलोड करने का निर्देश दिया।
रांची से चलने वाली तीन ट्रेनें रद्द। पकरा कुरकुरा लाइन में शनिवार की रात दो मालगाड़ियों के बीच हुई टक्कर का असर रविवार को भी दिखा। हटिया बंडामुंडा लाइन में रेल परिचालन पूरी तरह प्रभावित रहा। इसको लेकर रांची रेल मंडल द्वारा तीन ट्रेन को रद्द किया गया और कई ट्रेनों को परिवर्तित मार्ग से रवाना किया गया। बता दें, दुर्घटना के कारण तीन ट्रेनों को रद्द किया गया। इसमें Jharsuguda Hatia MEMU passenger, Hatia Jharsuguda MEMU train व राउरकेला हटिया पैसेंजर ट्रेन रद्द रही। रांची समेत तीन जिलों में आईएसबीटी निर्माण के लिए जल्द जारी होगा टेंडर। राज्य के तीन प्रमुख शहरों रांची, जमशेदपुर और धनबाद में इंटर स्टेट बस टर्मिनल के निर्माण के लिए जल्द ही टेंडर निकाला जाएगा। तीनों शहरों के आईएसबीटी के लिए ड्राफ्ट डिटेल प्रोजेक्ट रिपोर्ट तैयार कर ली गई है। बता दें, कर्नाटक की परामर्शी कंपनी आईडेक ने लगभग 150 करोड़ रुपए खर्च होने का अनुमान लगाया। मनरेगा मजदूरों का नहीं हो रहा बकाया भुगतान, 300 करोड़ फंसा। मनरेगा मजदूरों के बकाया भुगतान को लेकर मामला फंस गया है। दो महीने बीतने के बाद भी उन्हें मजदूरी नहीं दी जा रही है। बता दें, भारत सरकार से पैसा नहीं मिलने से यह स्थिति उत्पन्न हुई है। हालाँकि केंद्रीय ग्रामीण विकास विभाग का कहना है कि राशि जारी कर दी गई है। फिलहाल मनरेगा मजदूर का 300 करोड़ रुपए से बकाया हो गया है। झारखंड को अब तक सात करोड़ मानव दिवस के लिए राशि दे दी गई है, जबकि यहाँ आठ पॉइंट दो पाँच करोड़ मानव दिवस सृजित हुए हैं। लातेहार में मिसा पूजा के बाद शादी के बंधन में बंधे 25 जोड़े। झारखंड के लातेहार जिले के महुआडांड़ प्रखंड के मातापल्ली संत जोसेफ चर्च, संत जेवियर चर्च गोठगांव, पकरीपाट एवं तुंद टोली सहित प्रखंड के अन्य चर्च में सोमवार को सामूहिक विवाह समारोह का आयोजन किया गया। इसमें 25 जोड़े एक दूजे के हुए। बता दें, इसमें पल्ली पुरोहितों द्वारा ईसाई धर्म विधि से विवाह कराया गया। झारखंड का जलप्रपात जहां रानी शिरोमणि ने दी थी जान। झारखंड के गुमला व छत्तीसगढ़ के जशपुर जिले के सीमावर्ती पहाड़ व जंगलों के बीच रानी दह है। बता दें, यह रायडीह प्रखंड से सटा हुआ है। यह अद्भुत प्राकृतिक स्थल है। देश का विख्यात पिकनिक स्पॉट है। बता दें, नौ वर्ष की बेला में यह घूमने का सबसे सुंदर जगह है। रानी दह से एक कहानी भी जुड़ी हुई है, जिसे जानने लोग यहाँ पहुँचते हैं। कहा जाता है कि एक रानी ने पहाड़ की ऊंचाई से नदी में कूदकर जान दे दी थी, इसलिए इसका नाम रानी दह पड़ा। बता दें, रानी दह का एक नाम सुसाइड पॉइंट भी है, क्योंकि रानी ने यहाँ आत्महत्या की थी, इस कारण इसे रानी दह के साथ सुसाइड पॉइंट भी कहा जाता है।
खरसावां शहीद दिवस की तैयारी का जायजा लेने पहुँचे कोल्हान आयुक्त। आगामी 1 जनवरी 2022 को खरसावां में आयोजित होने वाली शहीद दिवस की तैयारी का जायजा लेने के लिए कोल्हान आयुक्त मनोज कुमार सोमवार को खरसावां पहुँचे। इस मौके पर मुख्यमंत्री hemant Soren के संभावित कार्यक्रम को लेकर तैयारियों का भी जायजा लेते हुए कई आवश्यक दिशा निर्देश भी दिए। बता दें, कोल्हान आयुक्त मनोज कुमार ने सरायकेला खरसावां जिला के डीसी अरवा राजकमल और एसपी आनंद प्रकाश के साथ शहीद पार्क में किए जा रहे सौंदर्यीकरण कार्य का भी जायजा लिया। नए साल में बाबा मंदिर समेत अन्य पर्यटन स्थलों की पुख्ता सुरक्षा व्यवस्था रहेगी। नए साल में बाबा मंदिर समेत अन्य पर्यटन स्थलों पर रहेगी पुख्ता सुरक्षा व्यवस्था। इसे देखते हुए पुख्ता सुरक्षा व्यवस्था की गई है। एसपी धनंजय कुमार सिंह ने बताया कि डीसी और उनके स्तर से संयुक्त आदेश जारी किया जाएगा। 29 दिसंबर से लेकर 3 जनवरी तक पुलिस पदाधिकारियों को बाबा मंदिर पर्यटक स्थल पर ट्रैफिक व्यवस्था के लिए प्रतिनियुक्त कर दी गई है। नए साल के आगमन को लेकर भारी संख्या में पर्यटक व स्थानीय लोग 31 दिसंबर की रात को जश्न मनाएँगे। वहीं 1 जनवरी को पर्यटक स्थलों और पिकनिक स्पॉट, तपोवन, नंद पहाड़, पुनासी, त्रिकूट, चिल्ड्रेन पार्क आदि जगहों पर जुटेंगे। बॉलीवुड एक्टर किशु राहुल व पलामू आयुक्त शूटिंग लोकेशन देखने पहुँचे नेतरहाट। बॉलीवुड एक्टर किशु राहुल इन दिनों पलामू दौरे पर हैं। बता दें, पलामू प्रमंडल क्षेत्र में स्थलों का भ्रमण कर फिल्म शूटिंग के लिए लोकेशन देख रहे हैं। इसी क्रम में वह रविवार को नेतरहाट पहुँचे। उनके साथ पलामू के आयुक्त जटाशंकर चौधरी भी नेतरहाट पहुँचे। उन्होंने एक्टर किशु राहुल को नेतरहाट सहित पलामू प्रमंडल में फिल्म शूटिंग के लोकेशन की जानकारी दी। उन्होंने कहा कि फिल्मी दुनिया के लोग पलामू प्रमंडल सहित राज्य के विभिन्न क्षेत्रों में आए और फिल्मों की शूटिंग करें, उन्हें बेहतर सुविधाएँ दी जाएगी। नवरत्नगढ़ की खुदाई में मिला राजा का खुफिया महल। गुमला से 30 किलोमीटर दूर सिसई प्रखंड के नगर गाँव स्थित प्राचीन नवरत्नगढ़ की खुदाई में जमीन के नीचे खुफिया महल मिला है। बता दें, पुरातत्व विभाग ने अभी पाँच फीट तक खुदाई की है, जिसमें भवन की छत और दरवाजा मिला है। इस महल का निर्माण राजा दुर्जन साल ने कराया था। संभावना जताई जा रही है कि मुगल सम्राट से बचने के लिए राजा दुर्जन साल ने जब सिसई में अपनी राजधानी नवरत्नगढ़ की स्थापना की थी तो उस समय उन्होंने बचने के लिए जमीन के अंदर भी खुफिया भवन का निर्माण कराया था। भारत और अफ्रीका के रिश्तों की कहानी सुना रही डॉक्टर नेहा। डॉक्टर नेहा सिन्हा ने synergising India Africa relationship now and beyond Covid 19 महामारी पर एक पुस्तक को प्रकाशित की है।
इसकी एक प्रति सोमवार को उन्होंने झारखंड के राज्यपाल को भेंट की। इस किताब को कोरोना काल दौरान भारत और अफ्रीका के रिलेशनशिप के ऊपर लिखा गया है। बता दें, पुस्तक भारत अफ्रीकी संबंधों पर एक विशिष्ट और तेज फोकस के साथ अंतर्राष्ट्रीय संबंधों के परिप्रेक्ष्य से कोविड 19 के प्रभाव को देखती है। एक राष्ट्र और एक महाद्वीप को साझा चिंताओं और अवसरों के साथ अपने संबंधों को बनाने, मजबूत करने और बनाए रखने की आवश्यकता है। विधायक अंबा प्रसाद और पूर्व विधायक मनोज में जमकर भिड़ंत। हजारीबाग जिले के कटमदाग के हरहद में जमीन विवाद को लेकर वर्तमान और पूर्व विधायक के बीच जमकर नोकाझोंकी हुई। इसके बाद वहां पहुंची पुलिस ने किसी तरह से दोनों को शांत कराया। दोनों ने थाने में इसे लेकर आवेदन दे दिया है। दरअसल हरहद स्थित एक बड़े भूभाग पर बड़का गांव विधायक अंबा प्रसाद की उपस्थिति में उनके समर्थकों द्वारा कब्जा किए जाने को लेकर जमकर हंगामा हुआ। बताया जा रहा है कि जमीन पर पहले से मौजूद चार दीवारी को तोड़कर गेट बनाया जा रहा था, जिसकी सूचना बरही के पूर्व विधायक मनोज यादव को लग गई, जिसके बाद वो भी अपने समर्थकों के साथ वहां पहुंच गए और दोनों के समर्थकों के बीच जमकर हो हल्ला हुआ। दबाव में पेट्रोल डीजल पर वैट कम नहीं करेगी सरकार। सरकार ने पेट्रोल डीजल से वैट कम करने की कसम नहीं खाई है। दबाव में कोई काम नहीं होता है। वैट कब कम करना है यह सरकार तय करेगी। सरकार दबाव या जिद में कोई काम नहीं करती। अगर अन्य राज्यों से तुलना करें तो झारखंड में पेट्रोल डीजल की कीमत कम है। उक्त बातें झारखंड के वित्त मंत्री डॉक्टर रामेश्वर उरांव ने कही। उन्होंने कहा कि बिहार में पेट्रोल एक सौ आठ रुपये बिक रही है, यहाँ अंठानवे रुपये में मिल रहा है। यह महंगाई केंद्र की वजह से है। साल 2014 में ड्यूटी नौ पॉइंट तीन जीरो फीसदी थी। उस वक्त केंद्र में यूपीए की सरकार थी। आज एक्साइज ड्यूटी नौ पॉइंट तीन जीरो फीसदी से बढ़कर उनतीस फीसदी कर दिया गया है। धन्यवाद।
यदि आप चैनल पर नए हो तो चैनल को सब्सक्राइब कर बॉल का बेल आइकन दबाइए। साथ साथ वीडियो को एक लाइक कर अपने दोस्तों के साथ शेयर करना ना भूले। साथ ही साथ आप हमें कमेंट बॉक्स में अपना प्यारा सा फीडबैक अवश्य दे। Thank you.